बाल वैज्ञानिकों, पिछले वीडियो में हमने जाना था कि प्लेन मिरर समतल दर्पण में इमेज इरेक्ट यानी सीधी, सेम साइज बराबर आकार की और बिहाइंड द मिरर दर्पण के पीछे बनती है। आज हम स्फेरिकल Mirrors गोलीय दर्पणों से खेलेंगे भी और इनका नाम और काम भी जानेंगे। Take a stainless steel plate and saw your image. एक स्टेनलेस स्टील की प्लेट लें और अपना प्रतिबिंब देखो। Now take a spoon of stainless steel.
अरे, ये प्लेट तो बिल्कुल प्लेन मिरर की तरह काम कर रही है। मेरी इमेज तो बिल्कुल सीधी और बराबर साइज की नजर आ रही है।
अब स्टेनलेस स्टील का एक चम्मच लें। Bring the outer side of the spoon near to your face and saw your image. चम्मच के बाहरी पृष्ठ को अपने चेहरे के पास लाएं और अपना प्रतिबिंब देखें। दिस इमेज इज, यह प्रतिबिंब समतल दर्पण में देखे गए प्रतिबिंब से भिन्न है। द इमेज इज इरेक्ट. प्रतिबिंब सीधा है। Now turn the spoon to other side and again look your image. अब चम्मच को दूसरी तरफ पलट दें और अपने प्रतिबिंब को देखें। हो सकता है आपको प्रतिबिंब सीधा और बड़ा दिखाई दे। यदि आप चेहरे से चम्मच की दूरी बढ़ाएं तो आपको अपना प्रतिबिंब उल्टा दिखाई देगा। The inner surface of a spoon acts like a concave mirror, whereas its outer surface acts like a convex mirror. चम्मच का भीतरी पृष्ठ अवतल दर्पण की भांति काम करता है, जबकि इसका बाहरी पृष्ठ उत्तल दर्पण की भांति काम करता है। बच्चों, जो मिरर यानी दर्पण सीधा, समतल और प्लेन होता है उसे हम समतल दर्पण यानी प्लेन मिरर कहते हैं। और जो दर्पण मिरर बीच में से ऊपर की ओर उभरा हुआ होता है, अपराइट होता है, उसे हम convex mirror उत्तल दर्पण कहते हैं। जो दर्पण यानी मिरर बीच में से धंसा हुआ होता है उसे हम concave mirror यानी अवतल दर्पण कहते हैं। यदि किसी गोलीय दर्पण का परावर्तक पृष्ठ अवतल है यानी अंदर की ओर धंसा हुआ है तो उसे हम अवतल दर्पण कहते हैं। If the reflecting surface of a spherical mirror is concave, then it is called concave mirror.
और यदि किसी गोलीय दर्पण का परावर्तक पृष्ठ उत्तल है यानी बाहर की तरफ उभरा हुआ है तो उसे हम उत्तल दर्पण कहते हैं। If the reflecting surface of a spherical mirror is convex then it is called convex mirror. ये है कर्वेचर ऑफ मिरर, जिसके एक ओर रंग या पेंट की परत चढ़ी होती है जिससे प्रकाश का परावर्तन अच्छे तरीके से हो। इसका परावर्तक पृष्ठ सामने की ओर है और ये धंसा हुआ है। इसे हम अवतल दर्पण कहते हैं यानी concave mirror. दूसरी तरफ ये भी कर्व्ड मिरर है जिसके ऊपर रंग और पेंट की परत अंदर की तरफ है और इसका रिफ्लेक्टिंग सरफेस यानी परावर्तक पृष्ठ बाहर की ओर उभरा हुआ है, इसलिए इसे उत्तल दर्पण यानी कन्वेक्स मिरर कहते हैं। The inner surface of the cut ball is called concave. कटी हुई गेंद का भीतरी पृष्ठ अवतल and outer surface is called convex तथा बाहरी पृष्ठ उत्तल कहलाता है। टेक अ concave mirror, एक अवतल दर्पण लें। इसके परावर्तक पृष्ठ को सूर्य की ओर रखकर पकड़िए। Get the reflected light on the sheet of paper. दर्पण से परावर्तित प्रकाश को एक कागज की शीट पर प्राप्त करें। दर्पण को इस प्रकार आगे पीछे समायोजित करें कि आपको एक चमकदार बिंदु प्राप्त हो जाए। This bright spot is the image of sun. यह चमकदार बिंदु सूर्य का प्रतिबिंब है। The image formed by the plane mirror could not be obtained on the screen. समतल दर्पण द्वारा बने मोमबत्ती की लौ के प्रतिबिंब को पर्दे पर प्राप्त नहीं किया जा सका था। पर्दे पर बनने वाले प्रतिबिंब को हम वास्तविक प्रतिबिंब कहते हैं। An image formed on a screen is called real image. इसी तरह पर्दे पर न बनने वाले प्रतिबिंब को हम आभासी प्रतिबिंब कहते हैं। An image could not formed on a screen is called virtual image.
Fix a concave mirror on a stand steady. एक अवतल दर्पण को मेज पर रखे स्टैंड पर स्थिर रखें। दीवार पर एक सफ़ेद कागज़ चिपका लें जो कि पर्दे का काम करेगा। Keep a lighted candle on the table at a distance of about 50 centimetre from the mirror. मेज पर एक जलती हुई मोमबत्ती दर्पण से लगभग 50 सेंटीमीटर की दूरी पर रखें। पर्दे पर मोमबत्ती की लौ का प्रतिबिंब प्राप्त करें। Now move the candle or mirror towards each other and place it at different distances. अब मोमबत्ती को या दर्पण को एक दूसरे की ओर ले जाएँ और इन्हें अलग-अलग दूरियों पर रखकर देखें और प्रत्येक अवस्था में पर्दे पर प्रतिबिंब प्राप्त करने का प्रयत्न करें। We see that the image formed by a concave mirror can be smaller or larger in the size than the object. अवतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब आकार में बिंब से छोटा या बड़ा हो सकता है। The image may also be real or virtual. इसका अर्थ है प्रतिबिंब वास्तविक या आभासी भी हो सकता है। Concave mirrors are used for many purposes. अवतल दर्पणों का उपयोग अनेक प्रकार के कार्यों के लिए किया जाता है।
अवतल दर्पण का मुख्य उपयोग डॉक्टर आंख, कान, नाक या गले की जांच में करते हैं। आमतौर पर डेंटिस्ट दांतों को बड़ा करके देखने में भी इसका उपयोग करते हैं। Doctors uses concave mirrors for eyes, ears, nose and throat examining, also to enlarge image of teeth.
The reflectors of torches, headlights of cars and scooters are concave in shape. Torch, कारों तथा स्कूटरों के हेडलैम्प के परावर्तक पृष्ठ, उनकी आकृति भी अवतल है।